माता पिता के बिना दुनिया की हर चीज पूरी है दुनिया का सबसे सुन्दा संगीत मा की लोरी है जीवन में दो बार मार बाप रोते हैं जब बेटी घर छोड़े और बेटा मुनोड़े हेलो एवरिवन जैसंतो सिमाता कैसे हैं आप सबी लो आज में बहुत ज़्यादा दुखी बहुत सेड़ थी और सच में कल मैंने कोई वीडियो नहीं डाला था और प्लीज जो भी नए आता है तो प्लीज सब्सक्राइब करीजिए प्लीज सपोर्ट कीजिए और इतना में बह माबाप की याद आती ही रहती है तो ऐसे ही मेरे माबापा की याद होता रही है मा की भी याद आ रही है पर पापा मेरे इसी तारीक इसी टाइम मेरे पापा इस दुनिया को छोड़कर अलविदा कर दिया था और सच में मैं ये काम जरूर कर रही हूँ पर मन में एक बस हल कि कास मेरे मापाप होती, मीरे सास त शुरू होती, सब लोग होती, तो कितना अच्छा होता आजी के दिन मेरे, पापा मुझे छोड़कर चले गए थे, हम सब को छोड़कर चले गए थे, और कितने उमीदे, कितने सब कुछ होता कि माबाप की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है और कितने भी हम लोग उमरदार हो जाएं बूड़े हो जाएं फिर भी माबाप की जो कमी है वो हमेशा रहती है जिन्दिगी वर रहती है और तो यही है कि जब माबाप बचों को छोड़ कर चले जाते हैं तो बचों पर क्या बीटती है और माप बचे ही जान सकते हैं तो हम पर जो हम लोग पर हमारे भाई और हम पर गुजडी है तो वो हम समझ सकते हैं उनको भी हम समझ सकते हैं जिनके माबाप नहीं है और सच में माबाप की बहुत ज़्यादा कमी महसूस होती है और I love ममी पापा बहुत याद आते ह सच में मुझे बहुत कमी महसूस हो रही थी वो दर्द इतना दर्द हो रहा था कि कुछ पूछो न सच में मैं खुद माबाप बनी हूँ माबनी हूँ फिर भी मुझे अपने माबाप की याद आती है और आज मेरे पापा को इक्सपार हुए 17 से 18 साल हो गए है सच में अपने पापा की हर एक एक बात हर एक एक उनकी आवाजना आज भी मेरे कानों में गूंजती है पापा की हर बात मुझे बहुत अच्छी लगती थी मेरे पापा की हर बात गुस्सा मुझे बहुत अच्छा लगता था सब कुछ पापा मुझे पर कभी हाथ नहीं उठाए, कभी मुझे डाटा थोड़ा बहुत, तो डाटी है यह है, फोड़ी फी, अगर गलती करो, तो माबाप की तो डाट खानी ही चाहिए, और बिना डाट खाए, तो हम लग सुधन नहीं सकते हैं, ये तो सब की पर पापा की बहुत याद आती है हर उनका लब्ज हर उनकी चीज उनका हर चीज मुझे बहुत याद आती है पता जब मेरे पापा ने मुझे बिदा किया था तो वो लब्ज मुझे पापा की बहुत याद आती है जब मेरे पापा ने मुझे से कहा था कि बेटी बिटिया तो मेरे घासे जात हो रही हो पर मेरे मूच्छें मत लचाना किसी को किसी को जवाब मत देना किसी को कुछ मत कहना तो इसी लिए कहते हैं ना कि वही बात मेरे दिल में आज रखी रही मैंने कभी किसी से कुछ भी नहीं का दुख सब कुछ सही, मैं सब कुछ से दुख तर्द सही, अपने माबाप को कुछ भी नहीं बताए, फले ही दैसे उधर से पता चल जाए, पर मैंने अपने माबाप को कभी नहीं कुछ बताया कि मुझे इस चीज की तकलीप, या उस चीज की तकलीप, क्योंकि मैं जानती थी, अगर हम बताएंगे तो मेरे पापा को बहुत ज़्यदा दुख होगा तो सुख दुख तो हमारी जो किसमत में होगा हम लड़कियों के वह यह ससुराल है तो ससुराल की तरह रहना चलना सब करना पड़ता है तो मैं तो सहर में मतलब पैदा हुई बड़ी सहर में ही गाउं का महुल बहुत कम देखा था और फिर भी मेरे मम्मी पापा ने गाउं में सादी की फिर भी में अरजिश्ट की रही सब कुछ हर तरीके से रहने की कोशिस की सब कुछ मैंने अपनी साथ से सीखा कुछ चीजे हैं अपनी साथ से सीखा और क्या बताओं तो आज नब मैं बहुत ज़्यादा सेर थी तो सोचा चलो आपके साथ सेर कर देती हूं कल भी मैं वीडियो नहीं डाल पाई थी और ये कल का वीडियो था तो नहीं डाल पाई मुझे सच में पूरा दिन और फिर मेरी जाँच भी आ गए तो इतना मैं डर गए जाँच देख कर की कुछ पूछोना कि मैं तो यह सोचते हूं कि मैं ठीक रहूंगी मेरे हैजबन ठीक देखो मा दोनों माबाब ठीक रहेंगे तो बच्चों का जो है वो भी सही रहेंगे और क्योंकि अभी हमारे बच्ची इतने बड़े नहीं है और इसलिए अपना सबसे पहले अपनों लोग का खया लखेंगे अपने सरी का खयाल रखना है तो इस वज़े से तो मेरी रिपोर्ट आ चुकी है थाइराइड की तो थाइराइड के पांच साड़े पांच होना चाहिए 127 थाइराइड हमारी बढ़ी है तो वही तो मेरी हाथ पैर मेरा सरी पहुत दर्द हो रहा था सच में इतना बिमार पढ़ गएती बहुत ज़्यादा बिमार पढ़ गएती बच्ची खाना अपने आपने बना लेते तो बना लेते नहीं तो वो ऐसे ही भूखे लेट जाते तो मैं जानते हूं कि हमारी कितनी जरूरत है अपने बच्चों के लिए हमारी बहुत प्रत्र रखना ही है और वही मैं सोच जो किन हो वहीं तो और कहीं न कहीं जो भी होता है अच्छा या बुरा तो वो भगवान हमारे लिए अच्छा ही करता है तो बस यहां पे हम सब्जी बना रहे हैं यह साम का टाइम है लगबग यह सोमबार का सोचाता मैं डाल दूँगे कल भी नहीं आप से समपर्ख हो पाया कल भी तब यह नहीं ठीक रहती है तो फिर टेंसन भी रहती है सोची कि टेंसन यह रहती है कि अगर मुझे कुछ हो जाएगा तो मेरे बच्चों का क्या होगा तो वही है बद दवा लाई हूँ दवा टाइम से खालूंगी और अपने आपको क्यार करूंगी अपना क्यार रखूंगी क्योंकि माबाप से बढ़कर बच्चे के लिए कोई कुछ नहीं है अगर हम नहीं रहे तो हमारे बच्चों के लिए कोई कोई नहीं खड़ा होगा झाaware में समसकते हूँ कि जब हमारी का एकसपाई हुए थैं और को कि नहीं खड़ा हुआ था इसके वाद मंय이 खड़ा हुआ खड़ा एकसपायर हुई तो कोई पास में भी नहीं सब लोग होते वी सबपास में नहीं कभी इस चीज़ को हिसास सब कोई होते हुए भी इस च पर किसी के लव्ज ये नहीं निकलता है कि हम हैं, माबाप की कमी हम हैसुस करें, हम पूरी करेंगे, कोई नहीं कहता है, आज कल के जमाने में ने, पहले का जमाना चला गया, कि सब लोग अपने हो जाते थे, कोई दुख में सब लोग खड़े होते थे, पूरी जिन्दिगी का सोचकर मैं सोचती हूँ कि अपने बच्चों के लिए मुझे जीना है अपने बच्चों के लिए अपना सरीर स्वस्त रखना है कैसे भी जब तक उनकी साधे न हो जाती है और कहते हैं कि एक बार सरीर में किड़ा लग जाने के बाद जो बीमारी का कीड़ा लग जाता है वो कभी नहीं छोड़ता है वो छोड़ता है जब मरते दम तक साथ ही रहता है तो बस यही है तो बस आपके साथ बात कर लेती हूँ अच्छा लगता है क्योंकि कोई बात करने वाला है नहीं बच्चे हैं अपने पढ़ाई में लगे रहते, उनसे क्या बात करूँ, थोड़ा सा हस खेल लेती हूँ उनके साथ, बतला लेती हूँ, बेटी होती तो आज मेरा पास बेड़ती, थोड़ा सा उससे बाते कर लेती, पिर जो है भगवान ने दिया है, उसी में खुस हैं,